स्वागत है आप सभी का Gyansindhu Coaching Classes पर। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे शेमुषी भाग 2 से अंतिम पाठ। अंतिम पाठ एकादश पाठ यहाँ पर कहा गया है, लेकिन अब ये दशमः पाठः बन गया है। कौन सा पाठ? दसमः पाठः, यानी दसम पाठ। ये दसवां पाठ है और अंतिम पाठ। पूरी शेमुषी में आपको 10 चैप्टर पार्टिकुलर पढ़ने हैं, बाकी जो भी चैप्टर थे वो हटा दिए गए हैं। आपको मात्र 10 चैप्टर पढ़ने हैं और इन सारे दसों चैप्टर की लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यानी फुल प्लेलिस्ट हमारे चैनल पर बनी हुई है। ये 10 चैप्टर की लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और प्लेलिस्ट की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आप जा करके शीघ्र अतिशीघ्र अपना सिलेबस पूरा कर लीजिए, समय कम है और मेहनत आपको ज़्यादा करनी है। चलिए, प्राणेभ्यो अपि प्रियः सुहृद। अब आप कहेंगे सुहृद का मतलब क्या होता है? सु मतलब अच्छा, हृद माने दिल, हार्ट यानी कि हृदय, यानी जो अच्छा हृदय हो अपना, यानी पूरा दिल हो अपना। और दिल जिगर कौन होता है? जिगरी यार होता है। तो ये हो गया पूरा नाम इसका मित्र, सुहृद का मित्र। प्रिय मतलब प्यारा, प्राणेभ्यो अपि, प्राणेभ्यः अपि, प्राणों से भी प्यारा मित्र। प्राणों से भी प्यारा कौन? मित्र। अब पाठ का सारांश आप देख लीजिए कि प्रस्तुतो अयम नाट्यांशः महाकवि विशाख दत्तस्य कृतिः। आनंद के साथ पढ़िए। देखिए, मुझे मायूसी से पढ़ाना अच्छा नहीं लगता। आनंद विभोर होके पढ़िए और शेयर कर दीजिए जबरदस्त तरीके से, ताकि आपके साथी भी आनंद लें। तो प्रस्तुतो अयम पाठः अयम नाट्यांशः, ये नाट्य अंश प्रस्तुत, यह नाट्य अंश, यह प्रस्तुत नाट्य अंश, ऐसे पढ़ेंगे आप। यह प्रस्तुत नाट्य अंश महाकवि विशाख दत्तस्य, महाकवि विशाख दत्त की कृति, कृति मतलब रचना, महाकवि विशाख दत्त की रचना मुद्रा राक्षसम, मुद्रा राक्षस इति नाटकस्य, मुद्रा राक्षस नाम के नाटक के प्रथम अंकात, अंकात मतलब से, प्रथम अंक से, जहां पर अंकात लग जाए, आत आत लगता चला जाए, यानी आत प्रत्यय लग जाए तो <clears throat> उसको क्या कहेंगे? यहां पर से निकलेगा, यानी पंचमी यहां बन जाती है। प्रथम अंकात, प्रथम अंक से, ग्रामात ग्राम से, रामात राम से, बालकात बालक से, और इसी प्रकार वनात वन से, सिंहात सिंह से, तो से लगेगा। तो प्रथम अंकात प्रथम अंक से उद्धृतो अस्ति, उद्धृत है। यह नाट्यांश महाकवि विशाखदत्त की कृति मुद्रा राक्षस नाटक के प्रथम अंक से उद्धृत है। और नाटकस्य, नाटकस्य अस्मिन् भागे, नाटक के इस भाग में, भागे मतलब भाग में, इस पार्ट में, चंदनदासः, चंदनदास स्व सुहृद अर्थम, स्व मतलब अपने, सुहृद मतलब मित्र के, अर्थम माने के लिए, जहां पे अर्थम लग जाए के लिए, और अर्थ माने धन भी होता है, लेकिन यहाँ स्व माने अपने, सुहृद माने मित्र, अर्थम माने के लिए, स्व सुहृद अर्थम, तो अपने मित्र के लिए प्राणोत्सर्गम कर्तुमपि प्रयतते। प्राणोत्सर्गम अर्थात प्राणों को न्यौछावर कर्तुमपि करने के लिए भी, कर्तुमप मतलब करने के लिए भी, प्रयतते प्रस्तुत हो जाता है। अत्र यहाँ कथानके नंदवंशस्य विनाशांतरम तस्य हितैषिणाम बंधन क्रमे चाणक्येन चंदनदासः संप्राप्तः। कथानके, कथानक में, कथानके यहाँ, अत्र कथानके यहाँ कथानक में नंदवंशस्य नंदवंश के विनाश अनंतरम विनाश के पश्चात तस्य हितैषिणाम, तस्य हितैषिणाम उसके हितैषियों को बंधन क्रमे पकड़वाने के क्रम में चाणक्येन चाणक्य ने चंदनदासः संप्राप्तः, चाणक्य के द्वारा, चाणक्येन मतलब चाणक्य के द्वारा, रामेण राम के द्वारा, लक्ष्मण लक्ष्मण के द्वारा, से के द्वारा, ठीक है, तृतीया एक वचन। तो चाणक्येन चाणक्य के द्वारा चंदनदासः संप्राप्तः, चंदनदास को संप्राप्ता मतलब प्राप्त हो जाता है, यानी कि पकड़ लिया जाता है। बद्धो अपि चंदनदासः, बंधा हुआ भी चंदनदास, अमात्यादीनां विषये न किमपि रहस्यं प्रोक्तवान। अमात्य आदि, अमात्यादीनां का मतलब अमात्य माने होता मंत्री, मंत्री आदि के विषय, विषय में न किमपि कुछ भी रहस्यम प्रोक्तवान, रहस्य नहीं कहा, प्रोक्तवान माने कहा या बोला। वार्तालाप प्रसंगे, वार्तालाप के प्रसंग में राजदंड भीतः, राजदंड से डरा हुआ, समुत्पादने अपि राजदंड भीति समुत्पादने अपि, राजदंड के भीति माने भय के समुत्पादने अपि माने उत्पन्न हो जाने पर भी, सह माने वह, गो अपि रहस्यम, गो अपि रहस्यम अनुद्घाट्य, किसी भी रहस्य को, गुप्त रहस्य को, गो अपि रहस्य मतलब गूढ़ रहस्य को अनुद्घाट्य न उद्घाटित करके राजदंडम स्वीकृत, राजदंड को स्वीकार करके सुहृद मतलब मित्र में निष्ठाम प्रबोधयति, मित्र की निष्ठा को प्रबोध मतलब बताता है या प्रकट करता है। अब हम चैप्टर देखें कहां से, चाणक्यः तो चाणक्य यानी कि चाणक्य, चाणक्य का वक्तव्य है। चाणक्य कहते हैं, वत्स मणिकार श्रेष्ठिनम चंदनदास इदानीम द्रष्टुम इच्छामि। अब चाणक्य का प्रवेश होता, नाटक चल रहा है, तो चाणक्य मतलब चाणक्य, चाणक्य कहते हैं वत्स मणिकार श्रेष्ठिनम, मणियों के व्यापारी, रत्नों के व्यापारी, मणिकार श्रेष्ठिनम, श्रेष्ठी मतलब सेठ, आजकल सेठ कहा जाता ना गांव में, तो मणिकार अर्थात रत्नों के श्रेष्ठ, रत्नों के श्रेष्ठ सेठ यानी व्यापारी, चंदनदासम चंदनदास को इदानीम इस समय दृष्टुम इच्छामि, देखने की इच्छा करता हूं। चंदनदास को मैं इस समय देखना चाहता हूं। ये चाणक्य की आवाज। शिष्य, अब शिष्य क्या कहता है? तथेत तथेति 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 मतलब तथेति ऐसा ही होगा, तथा तथा मतलब ऐसा ही होगा, तथा इति तथा इति ऐसा ही होगा। निष्क्रिम्य निकलकर चंदनदासेन सह प्रविश्य, निकलकर और चंदनदासेन चंदनदास के सह मतलब साथ में प्रविश्य प्रवेश करके, इतः इतः श्रेष्ठिन इधर इधर सेठ, इतः इतः श्रेष्ठिन इधर से इधर से सेठ जी, उभौ परिक्रामतः दोनों घूमते हैं। उभौ, उभौ का अर्थ है दोनों, परिक्रामतः मतलब परिक्रमा करते हैं, घूमते हैं। तो शिष्य क्या कहता है? उपसृत्य पास जाकर, उपाध्याय अयम श्रेष्ठी चंदनदासः, अध्यापक महोदय, अयम माने यह, श्रेष्ठी मतलब सेठ, चंदनदासः चंदनदास है। तो चंदनदास, चंदनदास बोलता है जयत्वार्यः जयतु आर्यः। अब आप ऐसे लिखेंगे जयतु, जयतु धन आर्यः, ठीक है। तो अब ये जयतु धन आर्य लिखेंगे तो ये छोटा उ और आ मिलने से उआ अर्थात इको यड़ यड़ संधि से आपका यहाँ संपादन होकर जयत्वार्य बनता है, ठीक है। चलिए, तो वो क्या कहता है? जयतु आर्यः। चंदन दास कहता है जयतु आर्य, जयतु आर्यः, आर्य की जय हो, आर्य की जय हो। जयतु आर्य मतलब आर्य की जय हो। चाणक्य बोलते हैं श्रेष्ठिन स्वागतम ते अपि प्रचीयन्ते संव्यवहाराणां वृद्धिलाभा। हे सेठ, तुम्हारा स्वागत है। क्या व्यापार में वृद्धिगत लाभ बढ़ रहे हैं? श्रेष्ठिन हे सेठ स्वागतम ते, तुम्हारा स्वागत है। ते का मतलब तुम्हारा, अपि और भी, प्रचीयन्ते संव्यवहाराणाम, प्रचीयन्ते संव्यवहाराणाम वृद्धि लाभा, वृद्धिगत लाभ प्रचीयन्ते अर्थात बढ़ रहे हैं, संव्यवहाराणाम अर्थात व्यापार में। क्या आपके व्यापार में वृद्धिगत लाभ बढ़ रहे हैं? तो चंदन दास आत्मगतम, चंदन दास अपने मन में कहता है, अत्यादरः शंकनीय, अधिक आदर शंकनीय है। चंदन दास अपने मन में क्या सोचता है? अति आदरः, अत्यधिक आदर शंकनीय, शंकनीय है, शंका का विषय है। अत्यधिक आदर शंका करने योग्य होता है। शंकनीय मतलब शंका करने योग्य, शंका में अनियर प्रत्यय लगा है तो शंकनीय, शंका करने योग्य। अत्यधिक आदर क्या है? अगर आपको कोई ज्यादा इज्जत दे दे और कभी कम देता हो तो समझ लो का है, कुछ दाल में काला है कि दाल ही काली है। प्रकाश हम प्रकट रूप से कहता अथ किम, अथ किम, अथ किम, अथ किम, अथ किम, अथ किम यानी और क्या, आर्यस्य प्रसादेन और क्या, आर्यस्य प्रसादेन आर्य की प्रसाद से, आर्य के आशीर्वाद से अखंडिता में वाणिज्य, मेरा वाणिज्य अर्थात व्यापार अखंडित है, मेरा व्यापार अखंडित है। अखंडित मतलब बाधा रहित चल रहा है, आबाद गति से चल रहा है। तो चाणक्य कहते हैं भो श्रेष्ठिन, अरे सेठ, प्रीताभ्यः प्रकृतिभ्यः प्रतिप्रियम इच्छन्ति राजानः। भो श्रेष्ठ, अरे श्रेष्ठ, प्रीताभ्यः, प्रीताभ्यः यानी प्रजा, जो प्रसन्न प्रजाजनों से राजा लोग भी प्रत्युपकार चाहते हैं। प्रीताभ्या मतलब प्रसन्न लोगों से, प्रकृतिभ्या माने स्वभाव वाले, प्रसन्न स्वभाव वाले व्यक्तियों से, प्रीताभ्या प्रसन्न स्वभाव वाले, प्रकृतिभ्या स्वभाव वाले, प्रीताभ्या मतलब प्रसन्न और प्रकृतिभ्या स्वभाव वाले के प्रति प्रियम इच्छन्ति राजानः, राजा भी प्रिय इच्छा करते हैं। यानी उन्होंने क्या कहा, चाणक्य क्या कहते हैं कि हे सेठ, प्रसन्न प्रजाजनों से राजा लोग भी प्रत्युपकार चाहते हैं, प्रिय इच्छा करते हैं। तो चंदन दास क्या कहता है, चंदन दासः आज्ञापयतु आर्यः, आज्ञा दे आर्य, किम कियत, क्या करें, च अस्मत् जनादिश्ये इति, आदेश दीजिए क्या और कितना हमसे चाहिए। आर्यः, हे आर्य, आज्ञापयतु, आज्ञा दीजिए, किम माने क्या, कियत माने कितना, चा माने और, अस्मत् माने मुझसे, अस्मत् जना अर्थात इस जन से, अस्मत् जना इस जन से यानी मुझसे, आदिश्यते आदेश दीजिएगा, आदेश दीजिएगा, कितना और क्या चाहिए इस जन से अर्थात मुझसे। अब चाणक्य कहते हैं, क्या कहते हैं चाणक्य, तो चाणक्य कहते हैं, भो श्रेष्ठिन, अरे सेठ, चंद्रगुप्त राज्यम इदम न नंद राज्यम। चंद्रगुप्त राज्यम इदम, ये चंद्रगुप्त का राज्य है। हे सेठ, ये चंद्रगुप्त का राज्य है, नंद का राज्य नहीं है। भो श्रेष्ठिनः, हे सेठ, चंद्रगुप्त राज्यम इदम न नंद राज्यम, नंद का राज्य नहीं है ये, ये चंद्रगुप्त का राज्य है। और नंदस्य एव अर्थ संबंधः प्रीतिम उत्पादयति। नंदस्य एव, नंद ही, नंद के राज्य में धन का संबंध प्रसन्नता उत्पन्न करता है, परंतु चंद्रगुप्त के राज्य में नहीं। क्या कहा उन्होंने? धन का संबंध प्रसन्नता उत्पन्न करता है नंद के राज्य में, चंद्रगुप्त की तो प्रसन्नता आपके सुख में ही है, समझिएगा। नंदस्य एव अर्थ संबंधा प्रीतिम उत्पादयति। नंदस्य एव नंद का ही, नंद के ही राज्य में अर्थ संबंध, धन का संबंध प्रीतिम उत्पादित प्रसन्नता उत्पन्न करता है। और चंद्रगुप्तस्य तु, लेकिन चंद्रगुप्त के राज्य में भवताम अपरिक्लेश एव, आपकी अपरिक्लेश माने आपकी प्रसन्नता ही सर्वोत्तम है। चंदनदास कहता है सहर्षम, बड़े हर्ष के साथ, आर्य अनुग्रहीतो अस्मि, मैं अनुग्रहीत हुआ, मैं अनुग्रहीत हूं। अस्मि का अर्थ है हूं, जहां पर भी लग जाए अस्मि वहां पर हूं, ठीक है, अस्मि मीन्स हूं। आगे देखिए, तो अब चाणक्य कहते हैं, भो श्रेष्ठिन, हे सेठ, सच्चा अपरिक्लेशः, सचा अपरिक्लेशः कथम आविर्भवति इति ननु भवता प्रष्टव्याः स्म। कहने का मतलब यह है, हे सेठ, और चा अपरिक्लेशः, च अपरिक्लेशः, तो अपरि और क्लेशः दो शब्दों से मिलकर बना, चा अलग है, चा अलग है और अपरिक्लेशः अलग है। अपरिक्लेशः का मतलब होता है दुख का अभाव, और दुख का अभाव जहां पर दुख न हो यानी सुख, तो कुल मिला के अपरिक्लेशः का अर्थ है सुख। तो कहते हैं भो श्रेष्ठिन, हे सेठ, और वह सचा, और वह अपरिक्लेशः यानी सुख, कथम मीन्स कैसे, आविर्भवत मीन्स उत्पन्न होता है, इति माने यह, ननु माने निश्चय ही, भवता माने आपसे, प्रष्टव्या पूछना चाहता हूं, प्रष्टव्या स्म ये आपसे पूछने योग्य है, ये हमसे पूछने आप मतलब आपके द्वारा हमसे पूछने योग्य है। प्रष्टव्या पूछने योग्य है। देखिए प्रष्टव्या कैसे बना है? पृच्छ धातु में, पृच्छ धातु में तब्यत प्रत्यय लगा है, ठीक है। तब्यत मतलब चा, चाहिए के अर्थ में होता और योग्य के अर्थ में है, तो पूछना चाहिए, प्रष्टव्या पूछना चाहिए, ठीक है। तो ये आपके द्वारा मुझसे पूछना चाहिए। चंदन दास कहता आज्ञापयतु आर्य, आज्ञा दें आर्य, हे आर्य आज्ञा दीजिए। तो चाणक्य कहते हैं राजनी अविरुद्ध वृत्ति वृत्ति भव, राजा के अनुकूल ही व्यवहार करना चाहिए। राजनी अर्थात राजाओं के, अविरुद्धम अर्थात बिना विरोध किए हुए, वृत्ति ही भव, वृत्ति ही भव मतलब व्यवहार करना चाहिए। राजाओं के बिना विरोध किए व्यवहार करना चाहिए, यानी राजाओं के अविरुद्ध व्यवहार करना चाहिए, राजाओं के विरुद्ध नहीं। चंदन दास कहता है आर्य कहा पुनर्धन्यो राज्ञो विरुद्ध इति आर्येण अवगम्यते। तो चंदन दास क्या कहता है कि आर्य, हे आर्य, कहा कौन है, पुनर्धन्यो वो अभागा कौन है, पुनः अधन्यो। देखिए पुनर्धन्यो नहीं, पुनः अधन्यो। अधन्यो का मतलब होता है अभागा, ठीक है। तो क्या कहता है, कहा पुनः अधन्यो, वो कौन अभागा है जो राज्ञो विरुद्धम, राजा के विपरीत, आर्येण अवगम्यते, आर्य की दृष्टि में आया है। आर्येण मतलब आर्य की अवगम्यते माने दृष्टि में आया है, यानी आर्य के द्वारा समझा गया। दृष्टि में आना यानी अवगम्यते का मतलब समझा गया है, ठीक है। तो आर्येण अवगम्यते आर्य के द्वारा समझा गया है। कहा पुनर्अधन्यो राज्ञो, वो अभागा राजा कौन है जो विरुद्ध में है, आर्य के द्वारा विरुद्ध समझा गया है। तो चाणक्य कहते हैं भवानेव तावत प्रथमम, सर्वप्रथम तो आप ही हैं, भवान एव आप ही हैं, तावत प्रथमम सर्वप्रथम तो आप ही हैं। चंदन दास चंदन दास कर्णौ पिधाय, कानों को बंद करके, कर्णौ पिधाय कानों को बंद करके। कर्णौ अपधाय का मतलब समझ लीजिए, कानों को बंद करके, कर्णों मीन्स दो कान, पिधाय मतलब बंद करके, शांतम पापम शांतम पापम शांतम पापम शांतम पापम, पाप शांत हो पाप शांत हो। कीदृशम कीदृशः तृणान तृणानाम अग्निना सह विरोधा। कीदृशम मतलब कैसे, कैसे, तृणानाम अर्थात तिनकों का, तिनके समझते हो, घास के टुकड़े सूखे हुए, अग्निना अर्थात अग्नि के सह माने साथ, विरोधा माने विरोध।
पाप शांत हो, पाप शांत हो, तिनकों का अग्नि से कैसा विरोध? तिनकों से, तिनकों का अग्नि के साथ कैसा विरोध? चाणक्य, अब चाणक्य बोलते हैं, अयम ईदृशो विरोधा, अयम यह ईदृशो ऐसा विरोधा विरोध है यत माने की। त्वम अद्यापि, तुम आज भी, त्वम तुम अद्यापि आज भी राजा पथ्यकारिणो अमात्य राक्षसस्य गृहजनम स्वगृहम स्वगृहे रक्षसि। त्वम त्वम अद्यापि तुम आज भी राजा पथ्य अकारिणो, तुम आज भी राजा चंद्रगुप्त का अनिष्ट करने वाले आमात्य, राजा पथ्य राजा अपथ्य। देखिए यहाँ पर राज अपथ्य यानी यहाँ पर अपथ्य लिखा है, अपथ्य। तो राजा के अपथ्य का मतलब होता है विरोधी, अपथ्य का मतलब क्या होता है? अनिष्ट। तो राजा के अनिष्ट कारणों, अनिष्ट कारण अर्थात अनिष्ट करने वाले अमात्य मंत्री राक्षसस्य, राक्षस के ग्रहजनम, राक्षस की ग्रहजनम, घर के जन की भांति स्वगृहे रक्षा से अपने घर में रक्षा कर रहे हो, अपने परिवार की अपने घर में रक्षा कर रहे हो, हैं? ग्रहजनम अपने परिवार के सदस्य की भांति स्वगृह रक्षा से अपने घर में रक्षा कर रहे हो। आगे देखिए क्या हुआ। चंदन दास, अब चंदन दास बोलता है, चंदन दास क्या कहता है? आर्य अलीकम एतत् केन अपि अनार्येण आर्याय निवेदितम। चंदन दास कहता है, चंदन दास क्या कहता है? हे आर्य, आर्य अलीकम एतत्, ये ठीक नहीं है। अलीक का मतलब है ठीक न होना, ये ठीक नहीं है। केनापि अनार्येण, किसी दुष्ट के द्वारा, केनाप माने किसी भी, अनार्य, अनार्य का मतलब होता है दुष्ट, केनापि अनार्येण किसी दुष्ट के द्वारा, आर्याय निवेदितम, किसी दुष्ट के द्वारा ये आपसे निवेदितम अर्थात आपसे कहा गया है, यानी आर्याय निवेदितम, आर्याय हे आर्य, आपके लिए किसी दुष्ट के द्वारा निवेदित किया गया, अर्थात निवेदन मतलब कहा गया है, किसी दुष्ट ने आपसे ये गलत कह दिया है। तो चाणक्य कहता है भो श्रेष्ठिन, हे सेठ, चाणक्य कहते हैं, भो श्रेष्ठिन हे सेठ, अलम आशंकया, शंका मत करो। अलम का अर्थ होता है मत, अलम हसितेन मत हंसो, तो अलम शंकया शंका मत करो। भीताः पूर्व राजपुरुषाः पौराणम इच्छता अपि, पौराणम इच्छताम अपि गृहेषु गृहजनम निक्षिप्य देशांतरम व्रजन्ति। हे सेठ, अलम शंकया, शंका मत करो। भीताः पूर्व राजपुरुषाः, पूर्व राजपुरुष, भीता अर्थात भयभीत, पौराणाम इच्छताम अपि, पौराणाम इच्छताम अपि। अब ये पौराणाम क्या होता है? पौराणाम होता है निवासी, नगर निवासी। पौराण मतलब होता है जो नगर के निवासी हैं। तो पौराणाम नगर के निवासियों, इच्छताम अपि इच्छा के अनुसार भी, नगर निवासियों के की इच्छा के अनुसार भी गृहेषु गृहजनम, गृहेषु घरों में, गृहजनम अपने परिवार को निक्षिप्य छोड़कर, देशांतरम व्रजंति, देशांतर अर्थात दूसरे देश में चले जाते हैं, व्रजंति माने चले जाते हैं। कहने का मतलब यह है कि सेठ शंका मत करो, भयभीत नंद के जो पूर्व सेवक नगरवासियों की इच्छा के अनुसार भी उनके घरों में अपने परिवार को छोड़कर दूसरे देश में चले जाते हैं, यानी हमारे डर से कोई नहीं रुकता है। ततः तत्प्रच्छादनम दोषम उत्पादयति, ततः मतलब इसके पश्चात, तत्प्रच्छादनम उनको छिपाए रखना ही, यानी जैसे कि देखिए आप इस प्रकार समझिए, वो चाणक्य क्या कह रहे हैं कि हे सेठ अलम संख्या, आप शंका मत करो। भीता मतलब भयभीत पूर्व राजपुरुषा, जो पूर्व राजपुरुष के जो नगर निवासी होते हैं, पौराणाम इच्छताम इच्छा से भी, इच्छताम उनकी अपनी इच्छा से भी, गृहेश यानी घरों में गृहजनम अपने परिवार के सदस्यों को छोड़कर देशांतरम व्रजंत दूसरे देश को चले जाते हैं, ठीक है। ततः इसके पश्चात तत्प्रच्छादनम उनको छिपाना दोषम उत्पादे दोष उत्पन्न करता है। यानी अगर हमने देखिए पहले जो राजा थे उनके जो सेवक हैं, वो राजा चला गया दूसरे देश को तो उसके सेवक भी दूसरे देश को चले जाएं, ठीक है। और वो अपने परिवार को अगर छोड़ के जाएंगे और अगर किसी परिवार ने उनके परिवार के सदस्यों को ढकने की कोशिश की, छुपाने की कोशिश की, तो दोषम उत्पादित, इसमें वो उनका दोष है, वो, वो दोष में, में गिना जाएगा, वो अपराध उत्पन्न करता है। तो चंदन दास चंदन दास कहता है एवं नु इदम, वास्तव में ऐसा ही है। एवं माने इस प्रकार, नु इदम वास्तव में ऐसा ही है, इदम मतलब ये है, तस्मिन समय उसी समय, आसीद अस्मत् गृहे अमात्य राक्षसस्य गृहजन इति, उस समय मेरे घर में अमात्य राक्षस का परिवार था। वास्तव में ऐसा ही है, तस्मिन समय उस समय, तस्मिन का अर्थ है उस समय, मतलब समय में, आसीत माने था, असमत गृहे मेरे घर में, आमात्य राक्षसस्य आमात्य मंत्री राक्षस का गृहजन यानी परिवार मेरे ही घर में था। चाणक्य कहता है पूर्वम अनृतम इदानीम आसीत इति परस्पर विरुद्धे वचने। पूर्वम पहले, अनृतम झूठ है, इदानीम अब, आसीत यानी था। चाणक्य कहता पहले झूठ था और अब वो सच था। इति परस्पर विरुद्धे वचने, ये दोनों वचन परस्पर विपरीत, यानी पहले तो आपने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है और अब कहते हो ऐसा था, तो ये दोनों वचन विरुद्ध हैं, आपस में बातें टकरा रही हैं। एक बार झूठ कहते हो था नहीं थे, दूसरी बार कहते हो अब कहते हो कि थे, तो ये परस्पर यानी आपस में वचन जो है ये विरोधी वचन हैं। चंदन दासा चंदन दास कहते आर्य तस्मिन समय उसी क्षण आसीत अस्मत् गृहे। चंदन दास क्या कहता है, उसी क्षण यानी उस समय, तस्मिन क्षणे तस्मिन समय या तस्मिन क्षणे, आसीत माने थे, अस्मत् गृहे माने हमारे घर में, यानी उस समय ही मेरे घर में अमात्य राक्षसस्य गृहजन आमात्य राक्षस का परिवार इति था, इति, ठीक है। तो चाणक्य कहता है अथ इदानीम क्व गतः, अच्छा तो इदानीम मतलब अब, क्व कहां, गतः चला गया, और अब कहां चला गया? तो चंदन दास कहता है न जानामि, नहीं जानता हूं, न जानामि नहीं जानता हूं। तो चाणक्य कहता है कथम न ज्ञायते नाम, कथम न ज्ञायते नाम, क्यों नहीं जानते हो? कथम न ज्ञायते नाम, ज्ञायते नाम मतलब जानते हो, ज्ञायते नाम एक में लिखा गया, तो कथम न ज्ञायते नाम क्या नहीं जानते हो? भो श्रेष्ठिना, हे अरे सेठ, सिरसी भयम, सिर पर भय है। आगे बढ़ा लेते हैं जरा। शिरसी भयम, शिरसी भयम, सिर पर भय है, अति दूरम तत्प्रतिकारः, और उससे बचने का उपाय, अति दूरम तत् माने उससे प्रतिकारः, उसके बदले उपाय बहुत दूर है। अति दूरम तत्प्रतिकारः, उसके बदले, प्रतिकार माने बदला होता, लेकिन यहां पर उपाय का अर्थ दिया गया है। अति दूरम तत्प्रतिकारः, सिर पर भय है और उसका उपाय दूर है। चंदन दास कहता आर्य किम में भयम दर्शयसि, हे आर्य आप मुझे क्या भय दिखा रहे हो। किम में, मैं माने मुझको, भयम दर्शयसि, भय दिखा रहे हो, मुझे क्या भय दिखा रहे हो। संतमपि गेहे, मेरे घर में, संतम अपि ग्रहे अमात्य राक्षसस्य ग्रह जनम न समर्पयामि किम पुनरः पुनर्संतम। आप मुझे क्या भय दिखा रहे हो, मेरे घर में अमात्य राक्षस के परिवार के होने पर भी मैं उसे समर्पित नहीं करूंगा, फिर नहीं होने पर तो क्या कर सकता हूं। क्या बोले, अब देखिए समझिए, यहां की बात समझिए, भाषा समझना है आपको। अगर आप किसी की बातचीत नहीं समझ पाते हैं तो नाट्यांश आपके लिए कठिन हो जाएगा। कहते हैं आर्य किम में भयम दर्शयसि, क्या तुम मुझे डरा रहे हो। संतम अपि गेहे, घर में होने पर भी, अमात्य राक्षस से, अमात्य राक्षस के गृह जन्म परिवारी जनों को न समर्पयाम, मैं समर्पित नहीं करूंगा। किम पुनरः पुनर् असंतम, अस, पुनः देखिए यहां पुनः धन असंतम, ठीक है, असंतम मतलब न होने पर, पुनः फिर न होने पर, अगर होते भी तो मैं उसके परिवार को न देता, लेकिन अब तो नहीं है, न होने पर क्या कर सकता हूं। तो चाणक्य बोलते हैं, चाणक्य क्या कहते हैं, चंदनदास एषेव ते निश्चयः, यही मेरा निश्चय है। चंदनदास एस एव, यही ते निश्चय, तुम्हारा निश्चय है। चंदनदास एसेव ते निश्चय, यही तुम्हारा निश्चय है। तो चंदनदास कहता है बाढ़म, हाँ, एषेव में निश्चय, यही मेरा निश्चय है। एषेव में निश्चय, यही मेरा निश्चय। तो चाणक्य कहते हैं स्वगतम, अपने मन में, साधु चंदनदास साधु। साधु का अर्थ होता है शाबाश, शाबाश चंदनदास शाबाश।
सुलभेषु अर्थलाभेषु पर संवेदने जने का इदम दुष्करम कुर्यात इदानीम शिविना बिना। यानी दूसरों की वस्तु को समर्पित करने पर बहुत धन प्राप्त होने की स्थिति में भी दूसरों की वस्तु की सुरक्षा रूपी कठिन कार्य को एक शिवी राजा को छोड़कर तुम्हारे सिवा दूसरा कौन कर सकता है? यानी जो राजा शिवी थे उन्होंने ऐसा कार्य किया था और आप हैं। सुलभेषु स्वार्थ लाभेषु पर संवेदने जने। सुलभेषु स्वार्थ लाभेषु पर संवेदने जने और का इदम दुष्करम कुर्यात इदानीम शिविना बिना। इदानीम अब शिविना राजा शिव, शिव के बिना। देखिए शिव एक राजा थे, शिव एक राजा थे, शिवी के बिना कहा कौन इदम यह दुष्कर्म कठिन कुर्यात कर सकता है अब शिव के बिना। एक तो तुम्हारे और शिवी के बिना आप कौन कर सकता है। सुलभेषु अर्थलाभेषु, सुलभेषु अर्थलाभेषु पर संवेदने जने, यानी दूसरे की वस्तु को समर्पित करने में बहुत धन प्राप्त होने की स्थिति में दूसरों की वस्तु सुरक्षा रूपी कठिन कार्य एक राजा शिवी ने किया था। यानी सुलभ सुलभ सुलभेशु अर्थ लाभे, सुलभ, सुलभता से सरलता से अर्थ लाभ हो, धन का लाभ हो, पर संवेदने जने, पर संवेदने अर्थात दूसरे की संवेदना में जने माने लोग। यानी जब समर संवेदने का अर्थ यहां पर संवेदना यानी समर्पण, समर्पण पर, ठीक है, जनस्य मतलब जने, जनस्य मतलब व्यक्ति को लेकर, तो समर्पण जो पर संवेदने दूसरों के समर्पण पर, जने माने व्यक्ति, यानी ऐसे बहुत कम व्यक्ति हैं, ऐसे दुर्लभ व्यक्ति हैं जो सरलता से किसी की वस्तु जो धरोहर के रूप में है उसको दे देंगे, नहीं देंगे ना। तो दूसरों की वस्तु को समर्पित करने पर बहुत धन प्राप्त होने की स्थिति में भी ऐसे दो ही व्यक्ति हुए हैं, एक तो आप और दूसरे राजा शिवी, जिन्होंने ऐसा कार्य, ऐसा कदम उठाया। अन्यथा लोग तो लालच में आकर के, धन के लालच में आकर के तुरंत ही चीज़ों को दूसरों को दे देते हैं। तो बच्चों, आज की कहानी ने आपको बहुत अच्छा सीख दिया। मेरे चैनल पर हिंदी ए बी दोनों कोर्स पढ़ाए गए हैं। class 10th के लिए cbse यानी ncert जो भी आपका पाठ्यक्रम है, ये आपका पूरा फुल हो चुका है, आप प्लेलिस्ट में देखिए। हर शाम आठ बजे हिंदी की लाइव क्लासेस और आठ बजकर तीस मिनट पर संस्कृत की लाइव क्लासेस। आज आपके दस पाठ दस के दसों हो गए। अब हम इन पाठों के नंबर एक से लेकर के धीरे धीरे हम क्वेश्चन आंसर जो भी इसके अभ्यास कार्य आते हैं, फिर आपकी हम ग्रामर पोर्शन चालू करेंगे। क्या ग्रामर इसका चालू करेंगे? अब ग्रामर चालू करेंगे, फिर हम चैप्टर वाइज एक एक पार्ट के आ, हम जैसे ही एग्ज़ाम आपका नज़दीक आता जाएगा, फिलहाल तो मैं ग्रामर स्टार्ट करूंगा अगली बार से, अगला अगला चैप्टर आपका ग्रामर से होगा। इनका तब तक आप अनुवाद याद करते रहिए। अनुवाद अनुवाद याद होने की स्थिति में आप सब कुछ समझ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। फिलहाल मैं ग्रामर स्टार्ट करूंगा आगे से, और ग्रामर के बाद आप धीरे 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 चीज़ों को ऑब्जर्व कर लेंगे, समझ लेंगे। ये संस्कृत है, दो बार एक चैप्टर आप पढ़िएगा तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा और भूलेगा भी नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन में तमाम लिंक हैं, वहाँ जा कर के ज़रूर पढ़िएगा।